Hello students, welcome to our YouTube channel the Menta. CSAB में अब आपका जो कॉलेज के लिए आपकी जो फिर से चॉइस फिलिंग्स होने वाली हैं, तो इसके लिए बस एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये मैं आपको बता दूं कि जो भी स्टूडेंट्स जोसा में सीट अलॉटेड हो चुके हैं एंड उसमें आपने फ़ीस डिपॉजिट कर रखी है, इंस्टीट्यूट में भी आपने वेबसाइट में जाके ऑब्वियसली आपने फ़ीस डिपॉजिट कर दी होगी। जैसा कि यहाँ पे मेंशन किया गया है कि अगर आपको जोसा में कॉलेज अलॉट हो गया है तो आपको पार्शियल फ़ी पेमेंट के बाद अपनी कॉलेज की वेबसाइट में जाके भी सारी फॉर्मेलिटीज़ को पूरा करना है। सो, ये जो सारी फीसेज हैं आपकी, बहुत सारे स्टूडेंट्स क्वेरीज कर रहे हैं कि ये फीसेस का क्या होने वाला है। तो भाई जो लास्ट कॉलेज आपको अलॉट होगा CSAB के बाद, अगर आपको फॉर एग्जांपल कोई अपग्रेडेड या दूसरा इंस्टीट्यूट आपको अलॉट हो जाता है, तो ये सब जो फाइनल अलॉटेड इंस्टीट्यूट होगा वहाँ पे जाके ये सारी चीज़ें क्लियर होंगी, आपकी फीस वहीं पे जाके एडजस्ट होगी। यहाँ पे साफ साफ लिखा लिखा भी है, governed by the rules of finally allotted institute for candidates who have secured admission. ठीक है, ये भाई क्लियर हो गई चीज़। तो आपके 90% स्टूडेंट्स के डाउट्स यहीं पे क्लियर कर दिए मैंने कि भाई आपको फाइनली अलॉटेड इंस्टीट्यूट जो होगा वहीं पे आपकी सारी फीस का क्लैरिफिकेशन हो जाएगा, जितनी भी आपने अभी तक फीस डिपॉजिट कर रखी है जोसा में या फिर इंस्टीट्यूट लेवल पे। ठीक है भाई, तो बिल्कुल भी पैसों के लिए परेशान मत होना कि फीस का क्या होने वाला है। ठीक, तो ये आपका हो गया एडजस्टमेंट। अब हम देखने वाले हैं कट ऑफ के बारे में। जोसा का जो आपका अभी सिक्स राउंड का कट ऑफ आया है उसका हम अभी देख लेने वाले हैं कि क्या कट ऑफ है, ताकि हमको जो CSAB की हम चॉइस फिलिंग्स करेंगे तो हमें एक आइडिया लग जाएगा कि भाई हमको किन इंस्टीट्यूट में कोई इतनी ब्रांच तक में आपको अलॉटमेंट हो सकती है। सो, इसको हमें देख लेना बहुत ज़रूरी है, ये इंपॉर्टेंट है। एंड अभी तक आप सभी ने देख भी लिया होगा, बट इसको अब हम एनालिसिस के तौर पे देखेंगे कि इसको एनालाइज करेंगे अब हम कि कैसे अब हम अपनी CSAB में आप इसको हेल्प कर सकते हैं। तो इसलिए इस वीडियो को भी देखना इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो, आप CSAB में अभी आपके पास सिर्फ हार्डली एक दिन का समय बचा हुआ है। अभी भी अगर आपने चॉइस फिलिंग का ऑर्डर नहीं बनाया है गाइस, तो प्लीज़ अपना चॉइस फिलिंग का ऑर्डर ज़रूर बना लीजिएगा, क्योंकि अब आपके पास समय बिल्कुल भी नहीं बचा हुआ है। हाँ, जोसा में जो आपने चॉइस फिलिंग्स करी हैं तो हो सकता है आप उसी चॉइस फिलिंग को CSAB में कैरी ऑन कर लें, लेकिन कट ऑफ एंड आपने जो एनालिसिस अब हम करने वाले हैं, हो सकता है उसके बाद आपका थोड़ा सा माइंड चेंज हो जाए और आप अपनी चॉइस फिलिंग के ऑर्डर में या फिर अपने ब्रांचेस के ऑर्डर को कहीं ना कहीं चेंज कर लीजिएगा। तो इसको अभी हम देख लेते हैं कट ऑफ्स। ठीक है, कट ऑफ्स ऑलरेडी आपको वेबसाइट में जोसा के मिल जाएंगे, बट फिर भी हम यहाँ पे मेन NITs and आपके जो ब्रांचेस है कंप्यूटर साइंस एंड जो मैक्सिमम रैंक तक कोई ब्रांच अलॉट हुई होगी उसको हम यहाँ पे ब्रीफ करने वाले हैं for all categories, general, then आपका EWS, OBC, SC and ST, सारी कैटेगरीज का हम डिस्कशन कर लेंगे। ठीक है, तो बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है कि CSAB में कैसे होगा, कैसे हम चॉइस फिलिंग करेंगे, तो ये सारी चीज़ें अभी इस वीडियो में हम पूरी की पूरी कवर कर लेंगे। ठीक है भाई, तो और कमेंट भी करते रहना है कि कोई भी आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही, डाउट आ रही, फटाक से आपने कमेंट कर दिया और मैं उसको रीड करके आपको आंसर करने की पूरी कोशिश करूंगी, हमारी टीम पूरी आंसर करने की कोशिश करेगी। ठीक है, तो कंप्यूटर साइंस ब्रांच को देख लेते हैं एनआईटी दुर्गापुर की। होम स्टेट कोटा में गाइस हमें कहाँ तक मिला है आपको ये जनरल कैटेगरी में 11,829 रैंक तक अभी हमें जनरल कैटेगरी में ये अलॉटमेंट हो गई है होम स्टेट में। एंड अदर स्टेट में 8,345 रैंक तक हमें ये अलॉट हुआ है। अच्छा, अभी तक हम कैटेगरी रैंक की बात कर रहे थे जोसा में। अब जोसा में हम देखें ईडब्ल्यूएस कैटेगरी तो 3101 रैंक तक यहाँ पे कंप्यूटर साइंस होम स्टेट में एंड 1174 रैंक तक आपको कंप्यूटर साइंस अदर स्टेट में अलॉट हुई है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में। ठीक है, एससी का देखेंगे तो 2871 एंड अदर स्टेट में 1690 तक कंप्यूटर साइंस अलॉट हुई है एनआईटी दुर्गापुर की। ठीक है, अदर स्टेट कोटा में। मेटलर्जी एंड मटेरियल साइंस देखोगे अगर आप होम स्टेट कोटा पे तो आपको 40,741 तक अलॉटमेंट गई है जनरल कैटेगरी के लिए होम स्टेट में, एंड अदर स्टेट में 43,000, अदर स्टेट में 43,858 रैंक तक अदर स्टेट में अलॉटमेंट हुई है आपको metallurgical and material science branch. ठीक है गाइस, एंड ईडब्ल्यूएस में देखेंगे तो 6,831 रैंक तक आपको अलॉटमेंट गई है अदर स्टेट में, एंड एससी में 7,653 रैंक तक अलॉटमेंट गई है आपको अदर स्टेट में। तो ये हमारी है metallurgical and material engineering branch आपकी एनआईटी दुर्गापुर की। सो, हमें इससे क्या पता चल रहा है गाइस, अब हम CSAB में जब हम चॉइस फिलिंग करेंगे अदर स्टेट के स्टूडेंट्स तो 43 तक तो हमें मिल ही गया है यहाँ पे अदर स्टेट में जनरल कैटेगरी में। तो होपफुली अगर हम एनआईटी दुर्गापुर में अगर हमारी 60-70,000 तक भी रैंक है, 60,000 रैंक तक भी, तो होपफुली आपको यहाँ पे मिल सकती है ये ब्रांच। ठीक है, एनआईटी दुर्गापुर में 43 तक मिली तो 50,000 तक होपफुली मिल जाएगी आपको CSAB round में। सो चॉइस फिलिंग का ऑर्डर एंड प्रायोरिटी आप जरूर ध्यान से सेट करिएगा। एनआईटीज का प्रेफरेंस रखना बहुत जरूरी है कि कौन सी इंपॉर्टेंट एंड टॉप एनआईटीज है एंड आपकी ब्रांचेस कौन सी अच्छी हैं। वाकई अगर आपकी रेयर ब्रांच भी है तो आप उस रेयर ब्रांच को कैसे प्रायोरिटी में सेट करें किसी और एनआईटी की कोर ब्रांच से। एंड ये सारी चीज़ें डाउट्स आपको वीडियोस देख के ही क्लियर हो पाएंगे गाइस, तो वीडियोस को पूरा एंड तक देखा करिए एंड उसके बाद भी जो डाउट्स आते हैं ऑब्वियसली आप हमसे पूछ लेते हैं और मैं उसको आंसर करने की पूरी कोशिश करती हूँ भाई। ठीक है, नेक्स्ट हम देख लेते हैं आपका एनआईटी। दूसरा एनआईटी है आपका जलंधर। जलंधर एनआईटी में देखेंगे तो आपका कंप्यूटर साइंस कहाँ तक मिली है अभी सिक्स राउंड में, बोलो बोलो भाई, बारह हजार सात सौ सेवन हंड्रेड थर्टी सेवन रैंक तक एंड अदर स्टेट में 9117 तक क्लोजिंग गई है। ठीक है, 9117 अदर स्टेट में। तो ऑब्वियसली कंप्यूटर साइंस ब्रांच का कट ऑफ ही हाई जाने वाला है। हाँ, बारह तेरह हज़ार रैंक तक अगर किसी की रैंक है तो होपफुली मैं एक्सपेक्ट कर सकती हूँ कि ट्वेल्व थाउजेंड थर्टीन थाउजेंड तक में मिल जाएगी यहाँ पे जलंधर में, ज़्यादा रैंक तक अदर स्टेट में। इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन इंजीनियरिंग का देखेंगे तो होम स्टेट में 88,000 तक अलॉट गया है एंड अदर स्टेट में गाइज अगर आप देखोगे तो 45,696 रैंक तक यहाँ पे अलॉटमेंट गई है आपको अदर स्टेट में। तो ठीक है, इस रैंक तक हमें मिल रहा है। होपफुली हम CSAB round में एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि 50 प्लस तक आराम से 53 तक जाएगी ही जाएगी यहाँ पे इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन इंजीनियरिंग, उससे ज़्यादा रैंक तक ऑब्वियसली जाने वाली। लास्ट ईयर्स में देखोगे आपको कट ऑफ यहाँ पे मैंने एनआईटी जालंधर का आपको ऑलरेडी क्लियर कर रखा है, एंड टेक्सटाइल ब्रांच का भी ज़्यादा रैंक तक अलॉटमेंट गई है, 60,000 तक ऑलमोस्ट मिला है कॉलेज, ठीक है। नेक्स्ट हम देखें ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का, तो ईडब्ल्यूएस में 7136 रैंक तक अदर स्टेट में मिला है एंड 18,602 ये आपकी कैटेगरी रैंक है, ठीक है। ये आपकी सीआरएल नहीं है, ये आपकी कैटेगरी रैंक है। मैं यहाँ पे लिख भी देती हूँ ताकि आपको कोई भी डाउट ना हो, कैटेगरी रैंक है ये। ये जितनी भी अभी हम बात कर रहे हैं ईडब्ल्यूएस पे, ओबीसी में, एससी में, एसटी में, ये सारी आपकी कैटेगरी रैंक्स मेंशन की गई हैं। अगर हम फॉर एग्जांपल देखें एसटी में तो nine thousand, nine thousand and seven rank तक आपको क्लोजिंग गई है एसटी में होम स्टेट कोटा पे computer science branch. And industrial production and engineering का अगर गाइस देखोगे अदर स्टेट में तो तीन हज़ार, three thousand one hundred and ninety two rank तक आपको यहाँ पे क्लोजिंग मिल गई है एसटी एसटी कैटेगरी के लिए अदर स्टेट में, ठीक है। तो ये क-, ये एनालिसिस अभी हम कैटेगरी में कर रहे हैं। सीआरएल में जब हम लोग बात करेंगे गाइस तो उसमें आप देखोगे तो सीआरएल पे आपको, अ, सॉरी CSAB round में जब हम देखेंगे स्पेशल राउंड में तो हमको यहाँ पे सीआरएल रैंक्स पे डिस्कशंस होंगे। अभी हम इसमें कैटेगरी रैंक्स पे डिस्कशन कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट एनआईटी का देखो भाई, NIT Jaipur, NIT Jaipur top most NIT, preference भी ऊपर ही रहता है इसका, कंप्यूटर साइंस का कट ऑफ भी हाई ही मिलेगा आपको यहाँ पे, 3816 तक यहाँ पे होम स्टेट में मिली है और 3142 तक अदर स्टेट में क्लोजिंग गई है जनरल कैटेगरी की। भाई एसटी का भी देख लो थोड़ा, 410 रैंक तक आपको क्लोजिंग गई है एंड 290 तक होम स्टेट पे अदर स्टेट पे सॉरी गई है। एंड ईडब्ल्यूएस में 655 रैंक तक क्लोजिंग गई है एंड 538 पे अदर स्टेट पे मिला है। एंड ओबीसी में भी 1485 तक अदर स्टेट पे क्लोजिंग गई है फॉर ओबीसी कैटेगरी के लिए। मेटलर्जिकल एंड मटेरियल्स को देख लेते हैं, ज़्यादा रैंक तक थोड़ा मिला है एनआईटी जयपुर में। तो एनआईटी जयपुर में हम देखें अदर स्टेट पे 37,506 रैंक तक क्लोजिंग गई है एंड ईडब्ल्यूएस में 5,976 रैंक तक क्लोजिंग गई है गाइज एंड 12,070 तक आपकी ओबीसी में गई है। सो ये कट ऑफ्स आपसे क्लियर हो सकते हैं कि भाई आपको CSAB में चॉइस फिलिंग अगर आप जयपुर में जैसे लेना चाहते हो, आप राजस्थान को बिलोंग करते हैं, तो आप इस रैंक के आसपास अगर है तो आपको प्रायोरिटी में कैसे सेट करना है अपनी ब्रांचेस को, ये आपको थोड़ा सा हो सकता है चेंज करना पड़ जाए now after getting into cut off of JoSAA 6th round. Next हम देखें आपका एनआईटी भोपाल। एनआईटी भोपाल में कंप्यूटर साइंस ब्रांच 7244 रैंक तक अदर स्टेट में अलॉट हुई है and metallurgical and material engineering branch आपकी 42,000 तक अलॉट गई है, 42,000 तक अलॉटमेंट हुई है अदर स्टेट में, अदर स्टेट में, ठीक है। तो ये ज़्यादा रैंक तक मिल गई है हमें एनआईटी भोपाल में आपकी metallurgical and material science branch. Next हम देखें ईडब्ल्यूएस के लिए, ईडब्ल्यूएस में 66,603 रैंक तक आपको अलॉटमेंट गई है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में अदर स्टेट में। एंड हम ओबीसी में देखेंगे तो 1481 तक अलॉटमेंट गई है आपको अदर स्टेट में। एंड एससी में अगर हम देखेंगे तो एससी और एसटी का भी अगर हम लोग देख लें तो आपको ये है कि होपफुली ज़्यादा रैंक तक अलॉटमेंट हो रही है आपको इस ब्रांच के लिए मेटलर्जिकल। अगर आप भोपाल में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप चॉइस फिलिंग में अपनी प्रायोरिटीज़ को इस अकॉर्डिंग रैंक के सेट कर सकते हैं। बाकी प्रायोरिटीज़ कैसे अरेंज करनी है, कैसे आपको चॉइस फिलिंग्स करनी है, इसका भी हम आपको लाइव सेशन के थ्रू पूरा इन्फॉर्मेशन देंगे। एंड आपको कोई भी हेल्प भी चाहिए तो पर्सनली भी आप हमसे डिस्कस कर सकते हैं ताकि हम आपको पर्सनली भी हेल्प कर पाएँ, कोई भी आपको प्रॉब्लम हो रही है। एक्चुअली बात ये होती है स्टूडेंट्स कि आपने अपनी प्रायोरिटी बना ली है, अब वो प्रायोरिटी हो सकता है कि आपने अपनी प्लेस देख के की है कि भाई मेरा घर इधर है तो मैं ये ज़्यादा प्रेफर करूँगा, मैं नॉर्थ ईस्ट नहीं जाऊँगा, या फिर मैं नॉर्थ ईस्ट को बिलोंग करता हूँ तो मैं नॉर्थ ईस्ट की एन क्योंकि हर स्टूडेंट की पसंद अपनी अपनी है, that is a personal thing and उसके अकॉर्डिंग आपको चॉइस फिलिंग्स आप अपनी कर लेते हैं। बट हाँ, रैंक के अकॉर्डिंग भाई चॉइस फिलिंग ज़रूर करनी है। अगर आपकी रैंक लाइक कर रही है उस क्राइटेरिया में तो डेफिनेटली आपको उस इंस्टीट्यूट में वो ब्रांच अलॉट हो जाने वाली है, ठीक है। तो इसलिए एनालिसिस हम इतना डीप में डिस्कस करते हैं क्योंकि यही एनालिसिस आपको हेल्प करने वाला है। ये लास्ट मौका है, लास्ट चांस है और ये कट ऑफ को समझना ज़रूरी है जो अभी अभी अलॉटमेंट हुई है न्यू, ठीक है। नेक्स्ट हम देखें एनआईटी इलाहाबाद में होम स्टेट में computer science branch general category 4603 rank तक अलॉटमेंट गई है एंड अदर स्टेट में 2751 तक कंप्यूटर साइंस अलॉट गई है जनरल कैटेगरी में। प्रोडक्शन एंड इंडस्ट्रियल को देखोगे भाई अदर स्टेट में, तो अब अगर आप अदर स्टेट में प्रोडक्शन एंड इंडस्ट्रियल को देखेंगे तो 30,909 तक आपको अलॉटमेंट गई है अदर स्टेट में, 30,909 अदर स्टेट में प्रोडक्शन एंड इंडस्ट्रियल आपको अलॉटमेंट हो गई है 30,000 रैंक तक। तो होपफुली एनआईटी इलाहाबाद भी आपको अगर लेना है, आप उत्तर प्रदेश को बिलोंग करते हैं एंड आप प्रोडक्शन इंडस्ट्रियल या केमिकल कोई भी ब्रांच लेना चाहते हैं तो हो सकता है कि आपको इस CSAB round में आराम से 40,000 तक मिल जाएगी एनआईटी इलाहाबाद, ठीक है। नेक्स्ट हम देखें आपका इंस्टीट्यूट है जो एनआईटी इलाहाबाद के बाद आता है। एनआईटी इलाहाबाद में हम डिस्कशन ऑलरेडी आपको काफ़ी सारा डिटेल में दे चुके हैं गाइस। अब हम नेक्स्ट एनआईटी देख लेते हैं। जिस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, बस हम छोटा सा इसमें एनालिसिस इसलिए समझ रहे हैं क्योंकि हमें चॉइस फिलिंग में कहीं ना कहीं चेंजमेंट करने पड़ सकते हैं, तो इसलिए हम इसको कट ऑफ को थोड़ा सा बस समझ ले रहे हैं। बाकी कैटेगरीज का पूरा क्लियरली हमने यहाँ पे मेंशन कर दिया है। अगर आपको इसका ये इन्फॉर्मेशन पूरा डीप में आपको चाहिए तो हम आप इसको डिस्क्रिप्शन में भी वीडियो आपका ये पीडीएफ फाइल शेयर कर दूंगी, बाकी आप इसको समझते जाइए। अच्छा, होता क्या है कि स्टूडेंट्स अब आप CSAB में जैसे चॉइस फिलिंग करने आएंगे, ठीक है, तो आपका टू डेज़ का आपके पास समय रहेगा, उसी में आपको फीस डिपॉजिट करनी है एंड उसी में आप अपनी चॉइस फिलिंग्स भी करेंगे। तो अगर आपने जो जोसा में चॉइस फिलिंग, कई स्टूडेंट्स ने जोसा में ही पार्टिसिपेट नहीं किया था, ठीक है कोई बात नहीं, CSAB में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं तब भी। एंड ये आपको जो मौका मिल रहा है CSAB की स्पॉट काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने का, इसमें पहले आपको फीस डिपॉजिट करनी रहेगी थर्टी सेवन थाउजेंड की एंड इसके बाद आपकी जो सीट आपको मिल जाएगी उसके बाद आपको इसमें फीस एक्सेप्टेंस सीट की फीस देनी पड़ेगी। तो ये सारी फीसेज आपको जो कॉलेज अलॉट होने वाला है उसमें आपकी फीस में एडजस्ट हो जाएगी, कॉलेज की फीस में, ठीक है। तो ये बार बार मैं आपको इसलिए बताती हूँ ताकि आपको कोई डाउट ना रह जाए, ठीक है। एनआईटी अगरतला को देख लेते हैं, computer science branch home state quota पे 66,475 पे क्लोजिंग हुई है होम स्टेट पे, एंड जनरल में अदर स्टेट पे 19,692 तक आपकी क्लोजिंग गई है। ईडब्ल्यूएस को देख लेते हैं, ईडब्ल्यूएस में 2,948 पे अदर स्टेट पे क्लोजिंग हो गई है आपकी कंप्यूटर साइंस ब्रांच। एससी में 3,954 रैंक तक ये क्लोजिंग गई है। प्रोडक्शन एंड इंजीनियरिंग 57,466 रैंक तक आपको एनआईटी अगरतला में जोसा के सिक्स राउंड तक अलॉटमेंट हो गई है। सो ऑब्वियसली CSAB round में कट ऑफ हाई जाने वाला है और आपको एनआईटी ज़्यादा रैंक तक जनरल कैटेगरी में मिल जाएगी, क्योंकि जनरल कैटेगरी में 57,000 तक हमें क्या मिल गया है, production engineering other state quota में। होम स्टेट में देखोगे गाइस तो टू लाख फोर्टी फोर थाउजेंड तक, टू पॉइंट फोर लाख रैंक तक आपको मिल गया है यहाँ पे प्रोडक्शन इंजीनियरिंग, ठीक है। सो, आपको ये समझ में आ रहा होगा कि कट ऑफ इस बार का हाई गया है लास्ट ईयर के कंपैरिजन में, एंड CSAB में भी ऑब्वियसली ज़्यादा जाएगा। तो इसका आपको चॉइस फिलिंग बहुत ध्यान से करना है और मैंने स्टार्टिंग में ही बोला था कि होप नहीं छोड़नी है, you have to do do counsellings, choice fillings in a very very important and it is a very important thing. आपको बहुत अच्छे से करनी है चॉइस फिलिंग्स, ठीक है। बस कोई गलती नहीं करना है, गलती हो भी जाएगी तो भाई मैं क्या कहूँ, बाकी आप पूछ सकते हैं मुझसे पर्सनली, कोशिश करूँगी कि वन बाय वन आंसर कर पाऊँ। और ड्यूरिंग चॉइस फिलिंग्स टू डेज़ का समय है, मैं फिर बोल दूँ दो दिन का ही समय रहेगा एंड आपको उसमें चॉइस फिलिंग करनी है ताकि आप कोई गलती ना कर पाएँ। बार बार मैं इसलिए कट ऑफ बता रही हूँ, ठीक है। कैलिकट का देख लेते हैं, प्रोडक्शन इंजीनियरिंग होम स्टेट पे 52,723 रैंक तक यहाँ पे क्लोजिंग गई है। अदर स्टेट में thirty one thousand, thirty one thousand nine hundred eighty seven तक यहाँ पे क्लोजिंग गई है आपकी प्रोडक्शन इंजीनियरिंग की एनआईटी कैलिकट की। तो एनआईटी कैलिकट भी जनरल कैटेगरी में मिल गया है आपको इकतीस हज़ार रैंक तक, ठीक है। एंड ओबीसी कैटेगरी में बीस हज़ार रैंक तक मिल गया है आपको एनआईटी कैलिकट में, अदर स्टेट में प्रोडक्शन इंजीनियरिंग, ठीक है। कंप्यूटर साइंस का देखोगे तो थोड़ा सा हाई जाएगा ऑब्वियसली, 3436 तक आपको यहाँ पे अलॉटमेंट गई है कंप्यूटर साइंस ब्रांच की। एंड एसटी में देखोगे आप प्रोडक्शन इंजीनियरिंग तो 2388 रैंक तक आपको यहाँ पे क्लोजिंग गई है आपकी production engineering branch NIT Calicut other state quota.
ठीक है। तो एनआईटी कैलिकट अच्छी एनआईटी है ऑब्वियसली, एंड इसको आप प्रायोरिटी में अगर आपके जनरल कैटेगरी में लाई कर रहे हो 40,000 तक भी रैंक है अदर स्टेट में, तो आप एनआईटी कैलिकट को आराम से आप प्रेफरेंस में रख सकते हैं एंड उसकी प्रोडक्शन इंजीनियरिंग को ज़रूर प्लेस करना है प्रायोरिटी में ताकि आपको अलॉटमेंट हो सके, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टिप है जो बीच बीच में मैं आपको बताती जा रही हूँ और इसको ज़रूर नोट डाउन कर लेना ताकि आप चॉइस फिलिंग में उसको आप प्रायोरिटी में अरेंजमेंट कर पाए, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं एनआईटी दिल्ली। एनआईटी दिल्ली का कट ऑफ देख लो भाई, double E branch home state quota में two twenty five thousand six five nine rank तक, पच्चीस हज़ार रैंक तक मिल गया है। तो आपको अदर स्टेट में जो कि मिल गया है 19,000 रैंक पे, 19,000 पे अदर स्टेट पे में मिल गई है double E branch NIT Delhi की। तो इसका भी आपको कट ऑफ दिख रहा है कि हाई गया है, ठीक है। कंप्यूटर साइंस का seven thousand nine hundred six hundred and fourteen rank तक कंप्यूटर साइंस पे अदर स्टेट पे अलॉट हो गई है। ओबीसी का देखोगे तो कंप्यूटर साइंस 3000 रैंक तक ऑलमोस्ट मिल गई है कैटेगरी रैंक पे, एंड एससी में 1630 रैंक तक में मिल गई है आपको computer science other state, other state quota पे आपको एससी कैटेगरी के लिए। तो एनआईटी दिल्ली का भी कट ऑफ आ गया। अच्छा, एक क्वेश्चन और आता है यहाँ पे कि भाई मैं एनआईटी दिल्ली को प्रीफर करूँ मैम कि फिर मैं आपको जैक दिल्ली के कैंपसेस को प्रीफर करूँ, डीटीयू को प्रीफर करूँ कि मैं एनएसयूटी को प्रीफर करूँ, तो मैं कैसे इसको प्रेफरेंस में डालूँ? तो ये आपको डिसाइड करना ही पड़ेगा, थोड़ा सा ये टफ डिसीजन हो जाता है स्टूडेंट्स। लेकिन हाँ, डीटीयू पे अगर आपको मिल रहा है ब्रांच तो आप डीटीयू को पहले प्रेफर कर सकते हैं। एनआईटी दिल्ली भी अच्छी एनआईटी ऑब्वियसली, तो ये कहीं ना कहीं आपका टफ डिसीजन रहता है। हाँ, आपको अगर कोई भी ऐसे ब्रांच, अगर ब्रांच की प्रायोरिटीज़ की बात अगर हम करते हैं कि भाई ये मेरी पहली प्रायोरिटी है, तो we can discuss upon that, हम उसमें बात कर लेंगे, चर्चा कर लेंगे उसमें, और हम आपसे बात तो करते ही हैं भाई, जितना भी आप बात करना चाहो we always try to talk to you guys. Next हम देख लेते हैं आपका एनआईटी आता है एनआईटी गोवा। गोवा एनआईटी को जब हम देखते हैं गाइस, तो गोवा एनआईटी पे आपकी जो कट ऑफ गई है वो कंप्यूटर साइंस ब्रांच की 39,000 तक आपको यहाँ पे अलॉटमेंट गई है जनरल कैटेगरी में अदर स्टेट पे, एंड 11,419 रैंक तक आपको अदर स्टेट पे सीएससी ब्रांच मिल गई है। ओबीसी कैटेगरी में 4000 रैंक तक ऑलमोस्ट अलॉटमेंट हुई है, एंड डबल ई ब्रांच में 69,166 तक होम स्टेट पे अलॉटमेंट गई है। दैट मीन्स गाइस 70,000 रैंक तक मिल गया है, ठीक है। अगर हम CSAB में चॉइस फिलिंग करें इलेक्ट्रिकल, तो हम क्या सोच सकते हैं एनआईटी गोवा को अगर हम 70,000 तक अभी मिल गया होम स्टेट में, तो भाई ये कट ऑफ ऑब्वियसली ज़्यादा जाएगा। अदर स्टेट पे हम 22,000 रैंक तक मिला है तो हम 30,000 रैंक वाला बच्चा इसमें चॉइस फिलिंग में सोच सकता है कि मुझको डबल ही मिल सकती है किसमें, एनआईटी गोवा में, ठीक है। नेक्स्ट हम देखें, इसको प्लेस कर सकते हो आप चॉइस। एनआईटी हमीरपुर की अगर हम लोग बात करें गाइस, एनआईटी हमीरपुर के लिए कई स्टूडेंट्स क्वेश्चन पूछते हैं कि नहीं मैम एनआईटी हमीरपुर ज़्यादा अच्छी नहीं है, मैं इसको प्लेस नहीं करना चाहता हूँ, थोड़ी प्रायोरिटी मुझे समझ में नहीं आ रही है। तो कोई बात नहीं, आप इसमें कट ऑफ पहले देखिए और समझिए कट ऑफ कहाँ तक गई है भाई। पहले हम कट ऑफ देख लेते हैं। Computer science branch home state twenty thousand eighty eight four पे आपकी क्लोजिंग गई है, अदर स्टेट में 10,000 रैंक तक ऑलमोस्ट क्लोजिंग गई है, मैकेनिकल को देखोगे तो 63,000 तक यहाँ पे क्लोजिंग हुई है एंड 31,000 तक अदर स्टेट पे क्लोजिंग गई है 31,000 पे, ठीक है। तो इसमें होपफुली 40,000 रैंक तक में जनरल कैटेगरी में आपको एनआईटी हमीरपुर में मिल जाएगी मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ठीक है। तो इसको प्लेस आप कर सकते हो चॉइस फिलिंग्स में अपनी अदर एनआईटीज़ को, नॉर्थ ईस्ट एनआईटीज़ से हाँ इसको बिल्कुल आप प्रेफर कर सकते हैं। एनआईटी हमीरपुर भी अच्छी एनआईटी है एंड इसको आप प्रेफरेंस जब ऑर्डर सेट कीजिएगा तो ब्रांच को पहले आप समझ लीजिए कि आपको ब्रांच पहले क्या क्या प्रेफर में करनी है। अगर आपको लगता है कि नहीं मेरे को एनआईटी पहला ये वाला प्रेफर कर लेना चाहिए, सो ये थोड़ी थोड़ी चीज़ें हैं जो कि हर वीडियो में हम छोटा छोटा टिप्स आपको देने की कोशिश कर रहे हैं एंड आपको ये क्वेश्चंस को आंसर आउट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आप मेल में भी सेंड कर सकते हो अपनी ऐसी कोई क्वेरी है तो, ठीक है गाइस। नेक्स्ट हम देखें एनआईटी सूरतकल। एनआईटी सूरतकल का जब हम देखते हैं मेटलर्जिकल एंड मटेरियल साइंस को देखते हैं, 22,000 तक ऑलमोस्ट क्लोजिंग गई है यहाँ पे जनरल कैटेगरी की 22,000 रैंक तक। तो भाई सूरतकल में 22,000 रैंक तक हमें मेटलर्जिकल एंड मटेरियल मिल गई है, तो हम होपफुली एक्सपेक्ट करेंगे भाई कि 30,000 रैंक वाला बच्चा यहाँ पे चॉइस फिलिंग जब करता है CSAB round में तो उसको यहाँ पे मिल सकती है metallurgical and material science engineering, ठीक है। अदर स्टेट वाले स्टूडेंट की बात कर रहे हैं, अदर स्टेट में ओबीसी में देखोगे तो आपको one lakh thirteen thousand sorry rank तक मिल गई है, तेरह हज़ार रैंक, साढ़े तेरह, थर्टीन पॉइंट फाइव रैंक तक आपको मिल गई है metallurgical and material science branch, ठीक है। कैटेगरी रैंक की बात हो रही है यहाँ पे, वहाँ पे हम सीआरएल रैंक की भी बात कर लेंगे, ठीक है। अभी हम देख रहे हैं यहाँ पे computer science branch now other state one eleven one thousand one hundred and one one triple four times one. भाई ये थोड़ा सा ट्रिकी है रैंक, तो कोई बात नहीं, इस रैंक तक में यहाँ पे क्लोजिंग गई है कंप्यूटर साइंस ब्रांच की, ठीक है। सो, अभी हमने क्या समझ लिया कि हमें सूरतकल की एनआईटी भी मिल सकती है, कितनी रैंक तक, 30,000 रैंक तक ऑलमोस्ट हमें यहाँ पे मिल सकती है CSAB round में, ठीक है। तो ये हमें समझ में आ गई बात। तो चॉइस फिलिंग में हमें क्या करना चाहिए, अपनी प्रायोरिटी को चेंज करना चाहिए और हमें अपनी प्रायोरिटी में सूरतकल को भी फिट कर लेना चाहिए अगर हमारी रैंक आ रही है 30,000 के आसपास, ठीक है। नेक्स्ट हम देखें मेघालय। मेघालय के कट ऑफ को देखते हैं तो आपकी computer science branch other state में 19,728 तक क्लोजिंग गई है and double E branch, double E branch other state पे 37,540 रैंक तक क्लोजिंग गई है। तो अगर हम देखें CSAB में ये कहाँ तक जा सकता है, होपफुली ये 45 या 44 रैंक तक मैं होपफुली एक्सपेक्ट कर सकती हूँ, इससे ज़्यादा रैंक तक मैं भी एक्सपेक्ट कर सकती हूँ कि आपको ये मिल जाएगा यहाँ पे ब्रांच। तो अपनी आपको प्रायोरिटी क्या करना है, फिर से अरेंजमेंट करना है। अगर हमें नॉर्थ ईस्ट एनआईटी में जाना है, एनआईटी मेघालय जैसे नॉर्थ ईस्ट एनआईटी है, इसको हम प्रेफर कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम देखें नागालैंड। नागालैंड को देख लेंगे, अदर स्टेट में मैकेनिकल 54,000 तक ऑलमोस्ट मिल गई है। तो होपफुली हम एक्सपेक्ट क्या करेंगे CSAB में अगर 70,000 रैंक तक का भी बच्चा है, 60,000 रैंक तक का भी बच्चा है, तो 60,000 रैंक पे जनरल कैटेगरी पे आप अपनी यहाँ चॉइस फिलिंग में आराम से यहाँ पे अपनी प्रायोरिटी को चेंज कर लीजिएगा और अपना एनआईटी नागालैंड को भी आप रख सकते हैं। अगर आप नाग, अगर आप एनआईटीज़ को ही लेना चाहते हैं अपने बीटेक कोर्स के लिए तो आपको प्रायोरिटी अपनी थोड़ी सी चेंज करनी पड़ सकती है गाइज। तो ये सब चीज़ें छोटी-छोटी हैं जो कि आपको बहुत ध्यान रखनी है। सी कंप्यूटर साइंस ब्रांच देखोगे तो 31,000 तक आपको क्लोजिंग गई है कंप्यूटर साइंस जनरल कैटेगरी के लिए। तो होपफुली कंप्यूटर साइंस अगर हमें 31 तक मिल गई है जोसा के 6 राउंड तक, तो अदर स्टेट में हमें नागालैंड पे 40,000 तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्योंकि कई सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं अगर जिनकी रैंक 40,000 है, 50,000 है कि मैम मैं ट्रिपल आई टी ले लूँ, नॉर्थ ईस्ट की एन आई टी ले लूँ, कहाँ पे मुझे computer science E C I T मिल जाएगी। तो भाई थोड़ा प्रेफरेंस तो आपको एन आई टीज़ अगर आपको पहले प्रेफर्ड है तो आप एन आई टीज़ के नॉर्थ ईस्ट एन आई टीज़ में कंप्यूटर साइंस इस रैंक के आसपास ले सकते हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इस रैंक के आसपास जिन्होंने मैसेजेस किए हैं मुझसे, कई सारे ऐसे क्वेश्चंस करने की कोशिश की, कांटेक्ट करने की कोशिश की है, उनको जवाब मैंने देने का पूरा प्रयास किया है। बट अब ये जोसा का राउंड का कट ऑफ आ चुका है जैसा कि, तो अब ज़्यादा क्लियर हो गया है कि अब हम कैसे CSAB में कर सकते हैं चॉइस फिलिंग्स एंड वैकेंसी आपकी डिक्लेयर ही हो जाएगी सीट मैट्रिक्स की, भाई कितनी सीटें खाली हैं, तो उस हिसाब से और हम चॉइस फिलिंग में थोड़ा सा अपना एडजस्टमेंट्स कर लेंगे, ठीक है। तो अब नेक्स्ट देख लेते हैं आपकी एनआईटी है एनआईटी पटना। एनआईटी पटना को देखेंगे तो आपका यहाँ पे जो कंप्यूटर साइंस ब्रांच गया है वो 16,000 तक ऑलमोस्ट यहाँ पे होम स्टेट पे क्लोज गया है एंड 14,394 पे यहाँ पे अदर स्टेट पे क्लोजिंग गई है आपकी कंप्यूटर साइंस ब्रांच की। मैकेनिकल इंजीनियरिंग को गाइस देखोगे तो 37,000 तक होम स्टेट पे एंड अदर स्टेट पे 37,000 सेम सेम पे यहाँ पे आपको क्लोजिंग चली गई है। जनरल कैटेगरी की हम लोग बात कर रहे हैं, सीधी सी बात है। कैटेगरी रैंक्स पे देखोगे तो कैटेगरी रैंक्स में भी थोड़ा सा देख लेते हैं, ओबीसी में देख लो, अदर स्टेट में कंप्यूटर साइंस 4623 तक क्लोज गया है एंड मैकेनिकल इंजीनियरिंग आपकी 11,336 रैंक तक यहाँ पे क्लोजिंग हो गई है आपकी मैकेनिकल इंजीनियरिंग ब्रांच की। तो ये आपका जो कट ऑफ हम डिस्कस कर रहे हैं, इससे क्या पता चला एनआईटी पटना का कि आपको अदर स्टेट पे ऑलमोस्ट 45,000 तक CSAB round में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग तक मिलने के चांसेस हैं। 43,000 तक मैं मान सकती हूँ, 43,000 तक, क्योंकि थोड़ा सा ज़्यादा रैंक तक तो ऑब्वियसली मिलना ही मिलना है कंप्यूटर CSAB round में। हाँ, अगर सीट लेफ्ट वैकेंट हुई तो ये भी एक बात है, सीट मैट्रिक्स में अगर सीट ही नहीं हमें वैकेंट वहाँ पे मिल रही है तो हम वहाँ पे ज़्यादा रैंक या कम रैंक या मिलना ही नहीं है, सीट ही नहीं है भाई, ठीक है। चलो नेक्स्ट एनआईटी देख लेते हैं। नेक्स्ट एनआईटी है पुडुचेरी। पुडुचेरी में देखोगे तो आपको computer science branch general category में 16,000 रैंक तक मिल गई है आपको क्लोजिंग रैंक। एंड ईडब्ल्यूएस में देखेंगे तो 2499 रैंक तक क्लोजिंग गई है एंड एससी में 2917 रैंक तक यहाँ पे क्लोजिंग चली गई है, ठीक है। डबल ई ब्रांच को देख लेते हैं, अदर स्टेट पे 33,000 तक ऑलमोस्ट यहाँ पे क्लोजिंग रैंक गई है आपकी अदर स्टेट पे डबल ई ब्रांच की। एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 5310 रैंक तक आपको यहाँ पे क्लोजिंग गई है for EWS category in double E branch. तो एनआईटी पुडुचेरी को भी हम प्लेस कर सकते हैं अगर हमारी रैंक ऑलमोस्ट 40,000, 44,000 तक भी आती है फोर्टी थाउजेंड में मान लेती हूँ, ठीक है, अदर स्टेट के लिए, तो आप अपनी एनआईटी पुडुचेरी को प्लेसमेंट में रख सकते हैं अपनी प्रायोरिटीज़ की लिस्ट में, ठीक है। नहीं तो ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड आपको टू हंड्रेड फिफ्टी थ्री रैंक तक आपको अलॉटमेंट गई है जनरल कैटेगरी में computer science branch other state quota पे। And material science and metallurgy branch को देखोगे भाई, material science and metallurgy branch आपको मिल गई है fifty eight thousand six six five rank तक जनरल कैटेगरी में। तो एनआईटी श्रीनगर तो आपको मिल जाने वाली है ऑलमोस्ट सिक्सटी फाइव थाउजेंड रैंक तक मैं एक्सपेक्ट कर सकती हूँ, आपके पास एक्सपेक्टेड एक अंदाज़ा कि भाई मिल जाएगा आपको यहाँ पे एनआईटी श्रीनगर तक में। सो, ये आपका इससे ज़्यादा रैंक भी हो सकता है, CSAB का फर्स्ट राउंड भी होगा, CSAB का सेकेंड राउंड भी होगा, तो सेकेंड राउंड तक आपको कॉलेज ज़्यादा रैंक तक अलॉट होने के पूरे चांसेस हैं। सो, आपको ये था हमारा यहाँ पे एनालिसिस एनआईटीज़ के लिए, CSAB के राउंड्स के लिए, एंड आपको अपनी प्रेफरेंस को कैसे अब और चेंज करना चाहिए based on your JoSAA sixth round cut off analysis. तो अब ये वीडियो हम यहीं पे ख़त्म कर रहे हैं। काफ़ी ऐसे डाउट्स अभी भी रह गए होंगे, आई नो, तो ये सारे डाउट्स जो लेफ्ट हो गए हैं उनको आपको क्या करना है, व्हाट्सएप पे शेयर करना है एंड ऑल्सो कमेंट करना है बहुत सारा, एंड इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा फॉरवर्ड भी करना है। CSAB round के लिए तैयारी करनी है एकदम कड़क, एंड आपकी जो भी चॉइस फिलिंग होनी है उसको अगर आप चेंज करना चाहते हो तो अभी भी आप अपनी प्रायोरिटी जो बना के रखी हुई है उसमें आप अपनी चेंजमेंट कर सकते हैं guys. So keep on watching what the Menta, and आप अपने व्हाट्सएप पे डाउट्स हमसे हमेशा शेयर कर सकते हैं और अपना वेट कर सकते हैं थोड़ी देर के लिए, आप वेट कर लिया करिए कि भाई आपको रिप्लाई मिल जाएगा। So thank you for watching our channel guys and keep on sharing it. Bye bye.
If I open up my eyes, I can see the sky.